Welcome friends, संजीवनी सीरीज में आज आपका फिर से स्वागत है। आज हमने rbse की क्लास ट्वेल्थ में आने वाले मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का संकलन किया है, कलेक्शन किया है, जो बोर्ड 2020 के हिसाब से मोस्ट इम्पोर्टेंट है। उन क्वेश्चंस को हमने आज इनमें लिया है। आप इनको अच्छे से लिख लेना, नोट कर लेना, ये आपके परीक्षा के हिसाब से बहुत मोस्ट है। आइए देखते हैं। सबसे पहला जो आज हमने क्वेश्चन लिया है वो आपके लेसन बुक टू के love across the salt desert से लिया है। देखते हैं क्वेश्चन क्या है। What important incident occurred when Fatima came into the village? जब फातिमा गांव आई तब क्या महत्वपूर्ण घटना घटित हुई थी, इसी का हमने अथवा में लिया है। How did Fatima prove lucky for her new destination? अपने नए स्थान के लिए फातिमा किस प्रकार भाग्यशाली साबित हुई, और इसी का हमने एक और अथवा में लिया है। How did Fatima be bring good luck for her new place? Fatima अपने नए स्थान के लिए कैसे भाग्य लेकर आई, अच्छा सौभाग्य लेकर आई। इन एक दो तीन, इन तीनों क्वेश्चन का मिलाकर हमने एक ही आंसर बनाया है। ये दो नंबर में संभावित है, आप इसे जरूर से लिख लें। आंसर देखते हैं। Fatima was lucky for her new destination. When she entered the village it started raining and three years of drought ended. Huge isolated drops of rain were falling and kicking up the dust. यानी फातिमा अपने नए डेस्टिनेशन स्थान के लिए बहुत लकी थी, भाग्यशाली थी। जब उसने गांव में प्रवेश किया तो बहुत तेज बरसात शुरू हो गई और तीन साल के जो लगातार जो वहाँ ड्रोथ यानी अकाल पड़ रहा था वो एंडेड, समाप्त हो गया। ह्यूज बड़ी बड़ी आइसोलेटेड ड्रॉप्स ऑफ रेन, वहाँ पर बड़ी बड़ी मोटी मोटी पानी की बूंदें गिरने लगी और वहाँ पर धूल को उसने उड़ा दिया। इस प्रकार फातिमा अपने गांव के लिए बहुत सौभाग्यशाली साबित हुई। ये हमारे पहले क्वेश्चन का आंसर हुआ। दूसरा भी हमने love across the salt desert से ही लिया है। क्वेश्चन है, why did Fatima not like Mahfuz Ali? Fatima Mahfuz Ali को क्यों पसंद नहीं करती थी? आंसर है, Fatima did not like Mahfuz Ali because he had a stammering voice. Fatima Mahfuz Ali को इसलिए पसंद नहीं करती थी क्योंकि वो स्टैमर करता था, यानी कि हकलाता था, अटक अटक कर बोलता था।
Naughty children of the village mimicked and made fun of him as they saw him. जो बदमाश बच्चे थे गांव के, वो उसकी मिमिक्री करते थे, यानी कि नकल करते थे, आवाज़ की कॉपी करते थे और उसकी मजाक बनाते थे। जैसे ही वो उन्हें नजर आता था तो वो लड़के क्या करते थे, उसकी मजाक बनाते थे। इन्हीं बातों से फातिमा उसे पसंद नहीं करती थी। अगला जो क्वेश्चन हमने लिया है वो लिया है ट्रबल इन बोहेमिया लेसन से। यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो है why did Miss Irene Adler hide the letters and the photograph. Miss Irene Adler ने पत्रों और फोटोग्राफ को क्यों छिपा दिया था? आंसर है Miss Irene Adler hid the letters and the photograph because her lover king was going to marry a princess. वह एक राजकुमारी से शादी करने जा रहा था। जो उसका प्रेमी था राजा, वो एक राजकुमारी से शादी करने जा रहा था। She decided to show these to the princess. उसने उन फो-, फोटोग्राफ और पत्रों को राजकुमारी को दिखाने का निर्णय किया था, इसलिए उसने उनको क्या किया, छिपा दिया था। ये हो गया हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। ये लिया है हमने इसी लेसन से, ट्रबल इन बोहेमिया से। क्वेश्चन नंबर फोर है what did the king suspect in case he did not marry Irene Adler. राजा को क्या संदेह था यदि वह मिस आयरन एडलर से शादी नहीं करता है तो? आंसर है the king suspected that Irene Adler might write to the princess whom he was going to marry and tell her everything about their affair. राजा को शक था कि यदि वो आयरन एडलर से शादी नहीं करता है तो वो राजकुमारी को लिख सकती है जिससे वो शादी करने जा रहा था, और उसे बता सकती है सब कुछ उनके अफेयर यानी जो उनका प्रेम था, प्रेम संबंध थे, उनके बारे में वह उसे बता सकती है। ऐसा राजा को संदेह था, शक था। आइए हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव हमने लिया है डेड मैन्स पाथ से, आपके लेसन से। इसमें भी हमने तीन का मिलाकर एक बनाया है। Why was Obi given the responsibility of the Dume Central School? यानी कि ओबी को ड्यूम सेंट्रल स्कूल की जिम्मेदारी क्यों दी गई थी? अथवा में लिया है why did the mission authority send Michael as the new headmaster. Michael को नया हेड मास्टर बनाकर मिशन अथॉरिटीज ने क्यों भेजा था?
एक और अथवा में लिया है, Why did mission authorities decide to send an energetic headmaster to run the Dume Central School? यानी कि मिशन अथॉरिटीज ने एक एनर्जेटिक यानी जोश वाले हेडमास्टर को ड्यूम सेंट्रल स्कूल चलाने के लिए क्यों भेजा था? इसका जो हमने तीन का मिलाकर एक आंसर लिया है वो है Dume Central School was an unprogressive school. Michael was a young and energetic man. यानी जो ड्यूम सेंट्रल स्कूल था वो विकासशील विद्यालय था। माइकल एक युवा और जोशवान इंसान था, व्यक्ति था। He had many wonderful ideas, उसके पास काफ़ी रोचक आइडियाज थे, विचार थे। So the mission authorities sent Michael as the new headmaster expecting some favourable changes. इसलिए वहाँ की जो मिशन अथॉरिटीज थी उन्होंने माइकल को भेज दिया इस आशा में कि वहाँ पर कुछ अच्छा वो चेंजेज करेगा, सुधार करेगा। इसलिए इन तीनों का जो आया है कि उसे जिम्मेदारी क्यों दी गई, मिशन अथॉरिटीज़ ने क्यों भेजा, ये सब का आंसर हमने बना लिया है। यह एक इसलिए उसको वहाँ पर भेजा था ताकि उस विद्यालय में वो थोड़ा सुधार कर सके। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमने इसी लेसन से लिया है, डेड मैन्स पाथ से। क्वेश्चन है, What were the two aims set by OB for the betterment of the school? यानी कि ओबी के द्वारा विद्यालय के सुधार के लिए क्या दो उद्देश्य सेट किए गए थे? अथवा में है, What were the two aims of Michael? Michael के दो उद्देश्य क्या थे? और एक और हमने अथवा में लिया है, What two things did Michael want to do as a headmaster? Headmaster के रूप में माइकल कौन सी दो चीज़ें ऐसी थी जिन्हें वो करना चाहता था? इसका जो हमने आंसर लिया है वो है, Michael the headmaster had two aims. Michael headmaster के दो उद्देश्य थे। One was to have a high standard of teaching. एक तो था कि जो पढ़ाने का जो स्टैंडर्ड है वो काफ़ी हाई हो, काफ़ी ऊंचा हो। The other was to turn the school compound into a beautiful place. दूसरा था कि जो विद्यालय का जो कंपाउंड यानी जो परिसर था उसको एक सुंदर स्थान के रूप में परिवर्तन कर दिया जाए। He tried his best to achieve these. उसने इन्हें प्राप्त करने का भरसक प्रयास किया, पूरी कोशिश की। इस प्रकार ये हमारे इसका आंसर हो गया।
फ्रेंड्स, आज हमने आपके ये बुक टू ली है क्लास ट्वेल्थ के, और इसके जो ये तीन चार lesson जितने हमने आज लिए हैं आप इन्हें ज़रूर से नोट कर लें। मैं आप लोगों के साथ में संजीवनी सीरीज में फिर मुलाकात करूंगा मोस्ट क्वेश्चंस के साथ। Thank you.